नमस्कार मैं रवी कुमार लेक्चर कंप्यूटर साइन्स जीपीसी डुंगरपूर आज की इस वीडियो लेक्चर में हम CS305.NET टेक्नलोजी में ASP.NET का आर्खिटेक्चर पढ़ेंगे ASP.NET का वेब एप्लिकेशन कैसे काम करता है वो हम इस डाइग्राम से देख सकते हैं सबसे पहले वेब क्लाइंट है वो ब्राउजर की साइता से रिक्वेस्ट भेजेगा सर्वर पर IIS पर इंटरनेट इंफोर्मेशन सर्विसेज और IIS सर्वर वो कम्यूनिकेट करता है ASP.NET एप्लिकेशन से और ASP.NET एप्लिकेशन वो रन करता है .NET फ्रेमवर्क पर .NET फ्रेमवर्क है उसका आर्खिटेक्चर हम देख चुके हैं .NET फ्रेमवर्क का आर्खिटेक्चर हमने पढ़ा था तो .NET फ्रेमवर्क तो रहेगा इसके अंदर उसके ओपर ASP.NET रन करेगा फिर यह .NET फ्रेमवर्क का वो रन करता है .NET फ्रेमवर्क का वो रन करता है Windows NT उब्लिक 2000 उप्रेटिंग सिस्टम पर जो Windows का उप्रेटिंग सिस्टम है उस पर रन करता है तो यह तो एक working model होता है कि कैसे web client है वो browser की help से request भेजेगा internet information services सर्वर है उस पर और फिर ASP.NET है वो communicate करेगा server से और server itself भी किस पर रन कर रहा है Windows operating system पर ASP.NET application किस पर रन कर रहा है .NET framework पर और .NET framework किस पर रन कर रहा है Windows operating system पर अब ASP.NET में जो हम web applications बनाते हैं उनका architecture कैसे रहता है वो हम देखेंगे तो उसको हम mainly 3 layers में divide कर सकते हैं application को और यह बहुत ही popular है जो architecture है 3 layer का क्योंकि यह application की performance है scalability है flexibility है और code को reuse करना इनको बढ़ावा देते हैं जो 3 layer architecture है उसे application की कारेक्स पता को बढ़ा सकते हैं अब इसको तीन प्रमुक layer से उन में divide किया गया है presentation layer presentation layer क्या करती है जो user interface है उससे जो समदित है presentation code उसको manage करती है business layer यह business के जो rules है logic है उनको बनाए रखती है और सबसे नीचे data layer यह क्या करती है data को store करती है और उसको retrieve करने के लिए काम करती है हम इनको details में देखेंगे presentation layer presentation layer website या application के users को interface प्रोवाइड करती है और इसमें .aspx या windows forms जैसे pages होते हैं जहां user के लिए data पस्तुत किया जाता है या user जानकारी enter करता है जैसे हम website open करते हैं तो दो ही काम करते हैं या तो server पर कुछ जानकारी भेज रहे होते हैं enter कर रहे होते हैं या फिर server से कोई जानकारी आ रही होती है उसको read कर रहे होते हैं यह layer है वो business layer के साथ communicate करती है presentation layer asp.net में file के पीछे का code और html का code दोनों अलग-अलग होते हैं html file है वो waveform का look और layout को प्रिवासित करती है और जो file के पीछे का code होता है वो presentation logic होता है उसमें यह जो separation है दोनों में यह designer और developer को मदद करता है designer त्यार करता है website का look and feel और developer करता है उसका logic develop करता है तो इन दोनों के अंदर separation रहे दोनों में कोई confusion नहीं हो किसी तरह का तो दोनों को अलग-अलग रहते हैं ASP में हमने क्या देखा था ASP के अंदर क्या होता है यह दोनों mix होती थी ASP और HTML दोनों mix होती थी वहाँ पर काफी मुस्किल आते थी लेकिन यहाँ पर क्या है दोनों अलग-अलग होते हैं तो दोनों के facility है उनका कोई interference नहीं होता आपस में तो designer को user interface में बदलाव करने के लिए business logic में कोई change हो रहा है कुछ उसकी चिंता करने कोई जरूत नहीं होती और developer है उसको code update करते time जो उसकी look and feel है उसके बारे में चिंता करने की जरूत नहीं होती business logic business layer और application layer acts between application layer and data access layer तो business layer है वह काम करती है application layer और data access layer के बीच में यह layer होती है business logic होता है इसमें validation होता है data का और other functions होते है validation से मतलब है कि कि किसी भी जानकारी को valid है या नहीं है पता लगाना जैसे mobile number वह 10 digit का है email id है उसका जो format है वह proper है या नहीं है तो इस तरह के validations होते है इस layer के अंदर programmers है वह access करते है data को data access layer से data access layer को sort में क्या होता है DAL suppose कोई user है वह register करना चाहता है और उसने सारी details है वह fill किये और click किया है submit button को अब submit button और जो details फिल कर रहा है फोरम पर वह कहाँ पर होती है presentation layer के उपर तो वहाँ पर जैसे ही submit करेगा तो किसको call जाएगा business layer को और business layer के अंदर programmer access करता है functions और pass करता है parameters को that is provided by the end user as example जैसे कि insert कर रहा है user details जिसमें string के format में आएगा उसका username string में आएगा password string में आएगा email string first name आएगा string last name string address float salary तो इस तरह कि हम देखते हैं हम forum बढ़ते ही है website के ओपर इस तरह से user है वो data enter करता है और वो enter कर रहा है वहाँ पर कौन सी layer है presentation layer जैसे submit button क्लिक किया तो जो business logic है उसने validation वगर चेक किया सारा और जो data था वो किसको भेज़ दिया data layer को भेज़ दिया data layer क्या करेगी data layer के अंदर code होता है related to database जो database and related code और वो इसके अंदर लिखाव होता है data layer के अंदर इसके अंदर methods होते हैं जो database से connection establish करते हैं और इसके अंदर method होते है зов user द्वारा जो information फिल गई गई यह forum में उसको database में insert कर देते हैं update कर देते हैं delete भी कर सकते हैं और अगर user कोई जानकारी चाहता है तो database से selected data है उनको SQL query के थूरू select करके user को base देते हैं diagram हम देख सकते हैं किस तरह से first layer presentation layer हो गई presentation layer क्या होती है उपर लिखावा है waveforms, windows forms जो भी अपने को browser के अंदर display होता है वो किस के थूरू होता है? presentation layer के थूरू उसके बाद में उसके नीचे जो layer काम करती है वो होती है business layer तो business layer के अंदर logic होता है जो programming में होता है, csarp में होता है या vp.net में होता है तो इसमें business logic होता है जिसमें validation वगरा होता है फिर उसके नीचे जो layer काम होती है data layer data layer क्या गती है? इसके अंदर database से related काम होता है तो यह architecture है asp.net की applications का अब जो three tier architecture है उसके advantages क्या है? main first advantage है वो flexibility है क्योंकि सारी जो layers है उसके अंदर separate code होता है और एक layer है वो independent होती है दूसरी किसी layer से तो उसमें एक layer में जब हम कुछ changes करते हैं तो हमें कोई tension नहीं होती है कि दूसरी layer के अंदर कुछ इससे गड़बड हो सकता है तो इससे flexibility होती है हम independently किसी भी layer के अंदर update कर सकते हैं maintainability maintain करना भी आसान हो जाता है क्योंकि एक component में या एक layer के अंदर जब कुछ हम change करते हैं तो उसका कोई प्रभाव नहीं होता दूसरी layer के उपर तो हम application को बहुत यासानी से maintain कर सकते है reusability एक single library या component है उसको access किया जा सकता है multiple times presentation layer के अंदर तो यह easy हो जाता है हमारे लिए reuse करना भा components को हम reuse कर सकते है आसानी से multiple times कई बार use कर सकते है by separating the application into multiple layers scalability we can deploy application components across multiple servers so it makes the system much more scalable तो scalability हो जाती है क्योंकि हम application को deploy कर सकते है उसके components को multiple servers पर अगर एक server को जदा load आज़ा तो multiple servers पर इसको load कर सकते है तो उससे scalability हो जाती है तो students यह था asp.net का architecture कैसे काम करता है उसके applications कैसे काम करते है thank you झाला जाराइब केegए झालाइब कि लूपर था हम करता है